हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मूंग दाल से बनाएंगे आज बहुत ही क्रिस्पी रेसिपी। तो मूंग दाल को पहले भिगो के कुछ देर छोड़ देना है, उसके बाद लहसुन और अदरक मिला के हमें दरदरा सा पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल दरदरा। अब मैंने प्याज और हरी मिर्च को अच्छे से चॉप कर लिया है। उसके साथ ही मैंने चॉप किया है करी पत्ते और धनिया पत्ती, और सारा जो मैंने चॉप करके रखा था इसके साथ मिला लेना है। उसके बाद मैंने ऐड किया है जीरा, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा सांभर मसाला और थोड़ा सा जीरा पाउडर, और उसके साथ चाट मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अच्छे से मिला लेना है हमें और फटाफट से इसे हम करेंगे फ्राई। ऑयल को बहुत ही अच्छे से गर्म कर लिया है मैंने। ये पकौड़े बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। आपको शाम में कुछ अच्छा सा खाने का मन करे तो आप फटाफट से इसे रेडी करके एंजॉय कर सकते हैं। आवाज़ सुन के आप समझ गए होंगे कि बहुत ही क्रिस्पी हुआ है और टेस्टी भी। एंजॉय।
अब मैं शेयर करने जा रही हूँ झारखंड स्पेशल धुसके की रेसिपी। इधर मैंने एक कप चावल, हाफ कप चना दाल और वन फोर्थ कप उड़द दाल को पहले ही भिगो के रखा था। अब इसमें हरी मिर्च, लहसुन ऐड कर लिया है और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। देखिए बिल्कुल कंसिस्टेंसी ऐसे होना चाहिए। अब इसमें ऐड किया है मैंने जीरा, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और जीरा पाउडर। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और बहुत अच्छे से इसे फेंटना भी है। फेंटने के बाद अब कढ़ाई में लिया है मैंने ऑयल। ऑयल में इसे फ्राई करेंगे। ऐसे करछी के मदद से ऑयल में डाल देंगे। फ्लेम को रखेंगे मीडियम। जैसे ही ये फूल जाए तब दूसरे ढुसके भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। डोसा बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। ये झारखंड स्पेशल रेसिपी है। ऐसे ऊपर से ऑयल डालना है और डोसा बहुत ही अच्छे से फूल जाता है। तो लीजिए फ्राई है कंप्लीट। अब इसे निकाल लेते हैं। अब यही सेम प्रोसेस में फिर से हम बैटर ऑयल में डाल देते हैं। ये बनाने में बहुत मज़ा भी आता है। तो देखिए कितना अच्छे से फूल रहा है। जितना अच्छे से आप इसे फेंटेंगे उतना ही अच्छे से ये फूलेगा भी। हो सके तो बैटर को फेंटने के बाद डेढ़ घंटा से दो घंटा तक आप रेस्ट दे सकते हैं। तो लीजिए डोसा है बिल्कुल रेडी। इसे चना के सब्जी के साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। एकदम फूली फूली जालीदार बना है। तो लीजिए एंजॉय करते हैं। तो चलते हैं अब नेक्स्ट रेसिपी में। इधर मैंने लिया है सूजी। हाफ कप सूजी के साथ वन फोर्थ कप दही ऐड करना है। बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करते टाइम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। देखिए बहुत ही थोड़ा सा। अब अच्छे से मिक्स करना है। दही और सूजी थोड़ा सा टाइट हो गया था, इसीलिए मैंने हल्का पानी ऐड किया है। इसके बाद चॉप करना है प्याज, बहुत ही बारीक सा चॉप करना है और बारीक सा मिर्च भी चॉप करना है। इसके साथ ही मैंने काट लिया है धनिया पत्ती। बैटर को पंद्रह मिनट तक रेस्ट दिए थे। अब इसमें ऐड करना है प्याज, हरी मिर्च और फ्रेश चॉप धनिया पत्ती। इसके साथ ही ऐड करना है जीरा, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। बस और कुछ ऐड नहीं करना है, बस स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स करना है। तो मिक्सिंग है बिल्कुल कंप्लीट। तो अब मैंने लिया है एक पैन। पैन में मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल को कर लेना है अच्छे से गरम और धीरे धीरे ऐसे पकौड़े जैसा इसमें छोड़ देना है। फ्लेम को रखना है बिल्कुल मीडियम। मीडियम फ्लेम में इसे हम तल लेंगे। शाम में कुछ क्रिस्पी खाने का मन करे तो आप ऐसे पकौड़े बना के खा सकते हैं। बहुत ही फटाफट से ये बन जाते हैं। सूजी और दही के पकौड़े हैं बिल्कुल रेडी। अब इसे कढ़ाई से निकाल लेते हैं। आवाज़ सुन के आप समझ सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हुआ है। आप इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसे ही रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।